Hello everyone, welcome back to my channel और मैं हूं निधि। आज के वीडियो में बात करने वाले हैं karwa chauth in pregnancy या फिर पोस्ट डिलीवरी। आप अगर करवा चौथ का व्रत रखना चाहते हैं तो आपको किन बातों का ध्यान ज़रूर से रखना चाहिए ताकि आपकी Pregnancy में या फिर पोस्ट डिलीवरी पीरियड में आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो और आपका व्रत भी अच्छे से हो जाए। So without further ado let's get started. तो गाइज़, करवा चौथ व्रत के बारे में सबको पता है कि साल में एक बार आता है और सब लोगों का एक्साइटमेंट लेवल एक अलग रहता है क्योंकि हम अपने हस्बैंड्स के लिए ये व्रत रखते हैं और बहुत ही कलरफुल और बहुत ही फेस्टिव वाइब वाला ये जो फास्ट होता है। मतलब पूजा तो होती है बट उसके अलावा भी बहुत सारी एक्टिविटीज़ इस व्रत में होती है, तो लोगों का एक्साइटमेंट लेवल तो बहुत ज़्यादा अलग रहता ही है और सब लोग चाहते हैं कि अपने हस्बैंड के लिए एक सिंबल ऑफ लव होता है ये फास्ट, तो हम सब व्रत रखें। बट जब बात Pregnancy की आती है, जब आप प्रेग्नेंट होते हैं तो सिर्फ आपसे ही नहीं है बात जुड़ी हुई, बल्कि आपके अंदर जो बच्चा है उसकी भी जो ग्रोथ है वो आप पर डिपेंडेंट है, तो उसकी ग्रोथ की भी बात होती है अगर आप फास्ट रखते हैं या नहीं रखते हैं। तो सबसे पहले चीज़ कि अगर आपको कोई भी फास्ट रखना होता है तो एक बार अपने गायनिक से आपको डिस्कस करना चाहिए कि आपकी उस वक्त कंडीशन क्या है कि आप व्रत रख सकते हैं या कुछ मॉडिफाई करके व्रत रख सकते हैं या बिल्कुल ही व्रत नहीं रखना है। आपकी हेल्थ कंडीशन क्या है उसके ऊपर डिपेंड करता है। बट इन जनरल अगर मैं कहूँ, अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हैं या फिर आप लास्ट ट्राइमेस्टर में हैं, स्पेशली एट्थ मंथ या नाइन्थ मंथ में हैं, तो आपको इस तरीके के रिस्क लेना सजेस्टेड नहीं होता है। बिकॉज़ फर्स्ट मंथ जो होता है वो बहुत ही क्रिटिकल रहता है। आपका बेबी अभी जस्ट बन रहा होता है, शुरू का एक दो महीना तो अभी बेबी की एकदम स्टार्टिंग स्टेज होती है। तीन महीने के बाद बेबी के हार्ट बीट आ जाती है, बेबी के सारे पार्ट्स बन जाते हैं, थोड़ा बेबी स्टेबल हो जाता है और जस्ट उसकी ग्रोथ चल रही होती है। तो वो स्टेबिलिटी जब तक नहीं आती है तब तक आपको अपने खाने पीने का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है। कई बारी आपकी डाइट अच्छी होने से आप अपनी डाइट में इम्प्रूव करते हैं तो आपके बेबी का जो भी कुछ प्रॉब्लम आती है तो वो भी सही हो जाती है, कई बारी ऐसा देखा गया है। तो इसीलिए उस वक्त अगर आपने खाने पीने में कोई कमी रखी या किसी तरीके के आपके हार्मोन्स जो है वो इम्बैलेंस हुए तो दिक्कत आ सकती है। तो इसीलिए अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर में हैं तो आपको फास्ट नहीं रखना चाहिए। बाकी आप एक बार अपने डॉक्टर से डिस्कशन कर सकते हैं। And in the same way अगर आप एट्थ मंथ या नाइन्थ मंथ में चल रहे हैं तभी भी फास्ट आपको नहीं रखना चाहिए, बिकॉज़ वो एकदम क्रिटिकल टाइम चल रहा होता है, आपकी डिलीवरी नज़दीक होती है, तो सारी चीज़ें कहीं कुछ कॉम्प्लिकेशंस ना आए इसलिए आपको अच्छे से खाना पीना, रेस्ट सब कुछ बहुत ज़रूरी होता है। सेकेंड ट्राइमेस्टर में है और सारी कंडीशंस एकदम अच्छी है, हेल्थ वाइज आप एकदम अच्छे चल रहे हैं, आपको किसी तरीके का कोई बीपी का प्रॉब्लम या फिर जेस्टेशनल डायबिटीज़ है या और किसी तरीके की कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, नॉर्मल सब कुछ चल रहा है, तो आप डॉक्टर के गाइडेंस में थोड़ा मॉडिफिकेशन के साथ में आप करवा चौथ रख सकते हैं। अब बात करते हैं कि आप क्या कुछ मॉडिफिकेशन आपको करना चाहिए। देखिए, बिना पानी के दिन भर भूखे रहना ये नॉर्मल इंसान के लिए भी थोड़ा डिफ़िकल्ट रहता है, उसकी बॉडी इतनी यूज़ टू नहीं होती है। फिर आपके अंदर बेबी है और आपके हार्मोन्स कुछ अलग हैं, डिफरेंट हैं, आपको नोजिया वगैरह, वॉमिटिंग या स्टमक अपसेट हो सकता है, ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है अगर आप कैलोरी इंटेक आपका ज़ीरो हो जाए। अगर आप पानी भी नहीं पियेंगे, कुछ खाएंगे भी नहीं, तो डेफिनेटली आपकी कैलोरी इंटेक ज़ीरो हो जाएगा, आपका एनर्जी लेवल ज़ीरो हो जाएगा, तो आपको अननेसेसरी कॉम्प्लिकेशंस फील कर सकते हैं। इसलिए बेहतर रहेगा कि आप हर साल जैसे करते हैं उसकी बजाय थोड़ा बहुत कुछ खा, एक रेगुलर इंटरवल्स पे थोड़ा थोड़ा कुछ खा करके, पानी पी करके, कोकोनट वाटर और मतलब आपका प्रोटीन, आपका जो विटामिन्स वगैरह हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो सब आपको मिले, थोड़ा फैट मिले, ये सारी चीज़ें मिलती रहें। फिर उसका फॉर्म आप चेंज कर सकते हो, लाइक आपको पनीर है, दही है, दूध है, ये आप प्रोटीन के लिए इनटेक कर सकते हो। फ्रूट्स वगैरह, फ्रेश फ्रूट्स जो होते हैं वो सब भी आप ले सकते हो और कोकोनट वाटर ले सकते हो, जूस वगैरह ले सकते हो और रेगुलर इंटरवल पे पानी पीते रहो। इस तरीके से भी आप व्रत रख सकते हो। अगर आप खाना वगैरह नहीं खाना चाहते हो तो आप इस तरीके से अगर रखते हो व्रत को, फिर रात में तो चांद देख करके आपको खाना खाना ही रहता है, तो ये तरीका आप अगर अपनाते हैं तो आप आराम से व्रत भी रख लेंगे और आपको और आपके बेबी को किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम का चांस ख़त्म हो जाएगा। तो मेरे हिसाब से अगर आप आपने डिलीवरी दे दी है, अगर आप, आप मतलब अभी ये पोस्टपार्टम पीरियड यानी कि 40 डेज़ आपके पूरे नहीं हुए हैं, तभी भी कई लोगों के घर में तो कुछ टाइम तक पूजा नहीं होती है, तो फिर व्रत रखने का तो कोई मतलब ही नहीं है। लेकिन अगर आप व्रत रखना चाहते हो, आपके डिलीवरी के अभी 2 महीने कंप्लीट नहीं हो जाए तब तक तब तक भी आपको सेम ही रूल फॉलो करना है। जस्ट डिलीवरी हुई है, 15 डेज़ ही हुए हैं, तो व्रत बिल्कुल मत रखिए, अच्छे से खाइए, क्योंकि आपका भी वही रिकवरी फेज़ चल रहा है, इंटरनल रिकवरी होना बहुत ज़रूरी है, तो अच्छे से उसके लिए खाना पीना बहुत ज़रूरी है। साथ में आपका बच्चा आपका दूध ले रहा है, मिल्क वगैरह जो आप ब्रेस्ट फीड अगर करा रहे हो तो वो भी उस पर ही डिपेंडेंट है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए आप अच्छे से खाइए पीजिए, बस पूजा कीजिए, अच्छे से तैयार होइए, मन में श्रद्धा रखिए और व्रत कीजिए। अगर उसके बाद आप व्रत रखना चाहते हैं, जैसे आपका एक महीना हो चुका है और आप रखना चाहते हो, तो अगेन आपको वही दूध, दही, मतलब प्रोटीन आपकी बॉडी में अच्छे से जाता रहे और फैट्स जाते रहे और कार्ब्स वगैरह जो भी हैं, मतलब दूध है और थोड़ा बहुत घी है, ये सारी चीज़ें जो है उस पर आपने मखाने वगैरह कर लिए, नट्स वगैरह आप ले सकते हो। बट ध्यान रहे कि नट्स बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं खाने हैं, थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ही आप नट्स को कंज्यूम कर सकते हो। तो इस तरीके से अगर आप ध्यान रख के व्रत रखेंगे तो आपका व्रत स्मूथ भी हो जाएगा, व्रत का कार्यक्रम भी हो जाएगा और आपकी हेल्थ भी अच्छी बनी रहेगी। एंड उसके अलावा क्योंकि आप बहुत ज़्यादा खा पी नहीं रहे हैं तो अपनी बॉडी को बहुत ज़्यादा रेस्ट देते रहिए और पानी पीते रहिए। डिहाइड्रेशन नहीं होना चाहिए, एग्जर्शन नहीं होना चाहिए और खाने की या कैलोरीज़ की कमी नहीं होनी चाहिए आपकी बॉडी में। तो इन तीनों चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि पानी पीते रहना है, रेस्ट करते रहना है और अच्छी अच्छी हेल्दी जो चीज़ें हैं वो आपको खाती खाते रहना है। हेल्दी मतलब सिर्फ फ्रूट्स खाना नहीं है, हेल्दी मतलब जिसमें कि सारी जो चीज़ें होती हैं, लाइक आपका प्रोटीन है, फैट्स है एंड कार्ब्स हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, मतलब विटामिन मिनरल जो भी है, ये सारी चीज़ें आपको मिले। इस तरीके से आपको खाना है। थोड़ा बहुत कम ज़्यादा होगा वो चलेगा, बट ख़त्म ज़ीरो कर दो, बहुत कम कर दो तो उससे आपकी बॉडी में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। आपको नोजिया है, स्टमक आपका अपसेट हो सकता है, डायरिया हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, इस टाइप की बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं और वो आगे आने वाले पूरा हफ्ता आपका बिगाड़ सकती है, वीकनेस ला सकती है, आपके बेबी की ग्रोथ पे फ़र्क पड़ सकता है। ये तो सिंपल सी चीज़ है। उसके अलावा कई बार बहुत लोगों को कुछ कॉम्प्लिकेशंस भी क्रिएट हो जाते हैं। तो एक बार अपने डॉक्टर से पूछ लीजिए आपकी हेल्थ कैसा अलाउ करती है, उसके हिसाब से आप इस करवा चौथ के व्रत को रखिए। आई होप मेरे टिप्स आपको हेल्प करेंगे और आपका करवा चौथ अच्छे से जाएगा। आप इस करवा चौथ को अच्छे से एंजॉय कीजिए अपने बेबी के साथ और अपने हस्बैंड के साथ में। मेरी बहुत सारी शुभकामनाएँ हैं आप लोगों के साथ में। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में आपके पास कोई टिप हो तो वो भी शेयर कीजिएगा ताकि बाकी लोगों की भी मदद हो सके। और चैनल को SUBSCRIBE करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, बिकॉज मैं यहाँ पर इसी तरीके के parenting, pregnancy and postpartum period के लिए वीडियोस लाती रहती हूँ। तो चलिए मिलती हूँ आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy Karwa Chauth.